बुरहानपूर के आजाद नगर क्षेत्र में गोकुल चंद्रमा मंदिर ट्रस्ट की करीब 10 एकर जमीन पर बुषकर्म के मामले में फरार आरोपी निर्दलिय विधायक ठाकुर सुरेंद्र सिंग शेरा के करीबी विधायक प्रतिनिधी कलीम पहलवान के अतिक्रमन पर बुरहानपूर तहसीलदार मुकेश काशिप की अगुवाई में पुलिस बल के साथ टीम को मौके पर रवाना किया और मदर की जमीन को बुल्डोज चलाकर अतिक्रमन मुक्त कराकर कबजा शिकायत करता की समक्ष मंदिर ट्रस्ट के प्रतिनिधियों को सौपा करता है और में प्रशाशन का पुलिस बहाग का सभी का अभार्वेक्त करता हूं कि उन्होंने जो है सही जो निर्ने था वो पारित किया और कब्या मंदिर ट्रस्ट को वापस दिलवाया है इसमें सुनने में आ रहे है कि कलीम पैलवान तो उसने यहां पे सो किराय से भी दि में परन्तों आप कल से एक एक मंदिर को साथ होगा और आने वाले समय में जो भी किराया और जो भी तै करेगा मंदिर रहें तो जो भी किरायदार हैं वो मंदिर पैसा देंगे दोक्टर आनन दिख्षित यहां क्या आज करवाई हुई दिए वीसल ब्लोवर श्री डॉक्टर सुरिकान और फानन दिक्षित जी की शिकायत थी जो कि काफी दुनों से पड़ी हुई थी कि पर मंदिरों की जमीने लगबक दस एकड़ और उस पर कलीब पहलवान का कब्जा है तो उसकी हमने आतिकरमन की हमने जाच की विदिवत जाच करने पर यह पाया गया कि यह जो जमीन है यह गोकल चंदरमा जो भगवान जी की मूर्ती है लक्ष्वी नारायन भगवान जी की और पेटी कॉंट्रेक्ट पर लोगों को दे रखा था इडवट्टे वालों को तो आज हमने उनसे कब्जा ले लिया है दस एकड़ का और बंदिर के प्रतिनीती से भूशन पाठक और भूशन पाठक को और दिनेश हरी किसंदास को और जो आनंद दिक्षत हैं डक्टर आन